नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु और आज हम बात करेंगे Lecithin 3x के बारे में और आपको बताएंगे कि पांच ऐसे बेनिफिट्स कौन से हैं जिसकी वजह से आपको इसे लेना चाहिए। तो मॉडर्न वर्ल्ड के हिसाब से, यानी मॉडर्न मेडिसिन के हिसाब से होम्योपैथी में अगर आपको लेसिथिन इस्तेमाल करनी है तो क्यों करें, जानने के लिए इस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखें। तो सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं कि भाई ये लेसिथिन है क्या। देखिए, लेसिथिन के बारे में दुनिया में इतनी बात इसलिए हो रही है क्योंकि ये हमारी बॉडी का ही एक पार्ट है और अगर हम इसे आउटर वर्ल्ड से लेते हैं, अपनी बॉडी में लेते हैं, तो ये हमारी बॉडी के जनरल फंक्शंस को इम्प्रूव करने में मदद करता है क्योंकि ऑलरेडी हमारी बॉडी में ये प्रेजेंट है। तो ये है क्या? एक फॉस्फोलिपिड है, एक कार्बन कंपाउंड है, हमारे ब्रेन में, हमारे नर्व्स में, ब्लड में, टिश्यूज में, सब जगह मिलता है। अब अगर होम्योपैथी के अलावा बाकी मेडिकल साइंसेस की बात करें तो देखिए, अगर आपको ये जो लेसिथिन है ना, इसको एक्सट्रैक्ट करना है तो आप कहाँ से एक्सट्रैक्ट करेंगे? सोयाबीन से, सनफ्लावर सीड्स से, जो हमारे कैनोला सीड्स होते हैं वहाँ से, एग योक यानी एग की सफ़ेदी से, और जो एनिमल ब्रेन है वहाँ से। होम्योपैथी में जो लेसिथिन बनाई जाती है उसको हम बोलते हैं Lecithinum, और जिस पोटेंसी में इस्तेमाल होती है, कॉमनली यूज पोटेंसी है ट्राइचुरेशन में three X, thirty, two hundred, one M इसमें भी इस्तेमाल कर दी जाती है। अब जो होम्योपैथी में Lecithinum जो बनाई जाती है वो बनाई जाती है अंडे की सफ़ेदी यानी एग योक से। ये जानना बहुत सारे पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात करते हैं बेनिफिट्स की। तो पहला बेनिफिट यहाँ पर है डिमेंशिया या मेमोरी। अब अगर आपको Lecithinum इस्तेमाल करनी है तो बीइंग अ डॉक्टर मैं रिकमेंड करूंगा कि आपके घर में कोई भी अगर ऐसा पेशेंट हो जिसको मेमोरी लॉस की परेशानी हो, ओल्ड एज पेशेंट हो और प्रोग्रेसिवली धीरे धीरे करके उनकी जो याददाश्त है वो कुछ कम होती जा रही है, चीज़ें भूलते जा रहे हैं, कभी नाम भूल जाते हैं, कभी जगह भूल जाते हैं, कभी कोई अगर उनके साथ कोई इंसिडेंस हुआ है तो उसे भूल जाते हैं, है ना। और धीरे धीरे करके अब ये जो परेशानी है ये कुछ पार्किंसंस में कन्वर्ट हो रही है, अल्जाइमर्स में कन्वर्ट हो रही है या एज रिलेटेड डिमेंशिया में कन्वर्ट हो रही है। ना सिर्फ होम्योपैथी में बल्कि आउटर वर्ल्ड में नॉन होम्योपैथिक जो मेडिकल साइंसेज हैं वहां पर भी लेसिथिन को इस्तेमाल किया जाता है डिमेंशिया के पर्पसेस के लिए। बहुत सारी रिसर्चेज अवेलेबल हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं, और ये एक बहुत ही अच्छी दवा है उस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए। अब जो यहाँ पर दूसरा बहुत अच्छा बेनिफिट है Lecithinum का, वो है डाइजेशन के लिए। अब ना सिर्फ होम्योपैथी में, बाकी मेडिकल साइंसेज में भी जो हमारे एक ऐसे डिजीजेज हैं जिसमें पेशेंट को डाइजेस्टिव कंप्लेंट्स आती हैं, जैसे इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज, मान के चलिए जो भी हमारे अल्सरेटिव कोलाइटिस के पेशेंट्स हैं, क्रॉन्स डिजीज के पेशेंट्स हैं, जो जनरल कोलाइटिस के पेशेंट्स हैं, बहुत सारी रिसर्चेज हुई हैं जहां पर देखा गया है कि अनडाउटली जो हमारा ये लेसिथिन है ना, ये बहुत सारे पेशेंट्स की सिम्टोमेटिकली मदद करता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर मिलता है फॉस्फोटिडाइल कोलाइन, और ये जो एंजाइम है ये बेसिकली क्या करता है, हमारे जो इंटेस्टिनल वॉल्स है उसके इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करने में हेल्प करता है, जो एंजाइमेटिक एक्टिविटी है उसके जो प्रोडक्शन है उसमें हेल्प करता है, और जो हमारे इंटेस्टिनल मूवमेंट्स हैं, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स हैं, उसको आगे जो है प्रोटेक्ट करता है, उसे बढ़ाता है, है ना। इसीलिए ना सिर्फ होम्योपैथी में बाकी मेडिकल साइंसेज में भी डाइजेशन के लिए और ऐसी डिजीजेज में लेसिथिन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है। तो अगर आपको ऐसी कुछ तकलीफें हैं, स्पेशली कोलाइटिस है, यानी पेट में कुछ ऐसी मरोड़ है, कोई सूजन है, तो आपको Lecithinum ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। अब जो यहाँ पर तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट है ना, वो है गैलेक्टोगॉग। अब आप सोचेंगे ये क्या सर शब्द बोल देते हैं, हिंदी में बोला करो सर, कमेंट में लिखते हो ना आप लोग, हिंदी में बोल दिया करो। गैलेक्टोगॉग का मतलब होता है एक ऐसा एजेंट जो कि मिल्क प्रोडक्शन में मदद करता है, मिल्क सिक्रीशन को बढ़ाता है। तो ये जो हमारा लेसिथिन है, ना सिर्फ होम्योपैथी में बल्कि बाकी मेडिकल साइंसेज में भी गैलेक्टोगॉग की तरह यूज़ किया जाता है। तो जो हमारी फीमेल्स हैं जिनकी अभी डिलीवरी हुई है, मिल्क प्रोडक्शन अच्छे से नहीं हो रहा है, मिल्क डक्ट्स जो हैं वहाँ पर जो खूब जो आपका मिल्क है वो बेसिकली गाढ़ा हो गया है, रिलीज आउट नहीं हो रहा है, जो बच्चा है वो फीड करने की कोशिश कर रहा है लेकिन माँ फीड नहीं करा पा रही, पेन हो रहा है पेशेंट को, मैस्टाइटिस डेवलप कर रही है क्योंकि वहां पर क्या हो गया, जो हमारे मिल्क डक्ट्स थे उसमें मिल्क जमा हो गया। तो ऐसी कंडीशंस में अगर आप सिकाई करते हैं ब्रेस्ट के और संग में अगर Lecithinum लेते हैं तो यहाँ पर मिल्क प्रोडक्शन में बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। ना सिर्फ मिल्क के प्रोडक्शन के अंदर बल्कि जो जनरल मैस्टाइटिस है, यानी अगर आपको ब्रेस्ट इन्फ्लेमेशन की परेशानी है, खासकर यंग गर्ल्स में जिनका वजन नहीं बढ़ रहा है लेकिन उसके बावजूद उनके ब्रेस्ट में पेन है, तो वहां पर ऐसी कंडीशंस में Lecithinum is a very good medicine, आपको जरूर इस्तेमाल करनी चाहिए। अब जो यहाँ पर चौथा बहुत इंपॉर्टेंट रोल है ना ये Lecithinum का, ये है Generalised Weakness में। अब देखो Generalised Weakness का मतलब क्या है समझिए। जब पेशेंट को मेंटल एग्जॉस्शन हो जाए, यानी दिमागी तौर पर मरीज थक गया, तो उसका घर पे काम करने का मन नहीं करेगा, पड़े रहने की इच्छा करेगी, शरीर साथ नहीं देगा, एक्सरसाइज करने का बिल्कुल मन नहीं करेगा और शरीर में हर समय टूटन रहेगी। ना कुछ काम करने की इच्छा हो रही है क्योंकि जैसे ही काम करने जा रहे हैं जल्दी थकान हो जा रही है, पैरों में दर्द हो जा रहा है, स्पेशली काफ मसल्स में, हाथों में, पैर की एड़ी में, पैर के पंजों में, मतलब खड़े रहना भी पेशेंट के लिए मुश्किल हो जाता है, इतनी वीकनेस आ जाती है। तो जहां पर आपको ऐसा महसूस हो कि भैया वो जो डॉक्टर साहब ने विटामिन बी ट्वेल्व की वीडियो बनाई थी वो आई बटन के अंदर है, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो जो वहाँ सिम्टम्स थे ना कि बिना किसी रीजन की जो थकान हो रही है, तो ऐसी थकान को इम्प्रूव करने के लिए Lecithinum एक बहुत अच्छी दवा है।
आपकी भूख भी बढ़ाएगी, आपके शरीर को ताकत भी देगी। जो अनयूजुअल आपके अंदर ऐसा मतलब मरोड़ सा महसूस हो रहा है, पड़े रहने का मन कर रहा है, एक अजीब सी लेजी सी फीलिंग आ रही है ना, वहाँ पर Lecithinum बहुत अच्छी दवा है, आपको ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। जब पेट का डाइजेशन इंप्रूव करेगी तो ऑब्वियस बात है डाइजेशन अच्छा होगा, शरीर को ताकत मिलेगी। जनरलाइज वीकनेस कम करेगी तो आप खुद को ज़्यादा ताकतवर महसूस करेंगे, तो वज़न भी बढ़ेगा धीरे धीरे और साथ में आपका जो बॉडी की स्ट्रेंथ है वो भी बढ़ेगी। इसलिए आपको Lecithinum ऐसे केसेस में ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। अब जो यहाँ पर पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट आ जाता है वो है male and female sexual health. थोड़ी सी बात को ध्यान से समझिए, ये सभी लोगों के लिए है। सबसे पहले बात करेंगे हमारी फीमेल्स की। भाई देखिए, हमारी फीमेल्स को कभी कभार एक एफ्रोडीजियाक की ज़रूरत पड़ती है, यानी हमारे फीमेल्स के अंदर सेक्सुअल डिज़ायर कम हो जाती है, उसे बढ़ाने के लिए एक ऐसी दवा चाहिए जो श्योर शॉर्ट तरह से फीमेल्स की मदद करे। वो दवाइयाँ मेल्स की दवाइयाँ फीमेल्स में हर समय काम नहीं आ सकती, ये बहुत ज़रूरी बात है समझने वाली। तो ऐसे में Lecithinum एक बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जो कि फीमेल्स में सेक्सुअल डिज़ायर बढ़ाने में मदद करती है। क्यों? क्योंकि ये ओवेरियन इंसफिशिएंसी पर काम करती है, यानी जब हमारी ओवरीज ढंग से काम नहीं कर पाएंगी, उनके फंक्शंस प्रॉपरली नहीं हो पाएंगे, पीसीओएस लाइक कंप्लेंट्स आएंगी, हार्मोनल प्रोडक्शन प्रॉपरली नहीं होगा, तो ऑब्वियस बात है कि ये सारी कंप्लेंट फीमेल्स में दिखाई देंगी। तो इसीलिए फीमेल्स की ओवेरियन इंसफिशिएंसी और साथ में डिक्रीज सेक्सुअल डिज़ायर को इम्प्रूव करने की बहुत अच्छी दवा है Lecithinum. अब अगर आप मेल्स पे आ जाएं तो अब आप समझ लीजिए खाना पच नहीं रहा था, शरीर में थकान हो रही थी, तो ऑब्वियस बात है सेक्सुअल इंटरकोर्स, सेक्सुअल एक्टिविटी, इन सब में बिल्कुल मन नहीं लगेगा। जब फिजिकली आप वीक हैं, मेंटली आप एग्जॉस्टेड हैं, ताकत की कमी हो रही है, तो ऑब्वियस बात है सेक्सुअल एक्ट भी आप अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो क्या होगा, इरेक्शन प्रॉपरली नहीं होगा, शरीर में हर समय थकान, कमजोरी और ऐसा लगेगा जैसे कि मेरे अंदर कुछ बचा ही नहीं है। तो जब कोई मरीज आए और कहे डॉक्टर साहब ऐसा महसूस होता है मुझ में कुछ नहीं बचा है, ना दिमाग से काम कर पा रहा हूँ, ना शरीर से काम कर पा रहा हूँ, और ना जो जनरल नेचुरल हमारे जो ज़रूरी काम होते हैं, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ होती हैं, वो भी नहीं कर पा रहा हूँ, इतनी बुरी हालत मेरी हो चुकी है, किसी चीज़ का आराम नहीं मिल रहा है, कोई खाई हुई चीज़ पच नहीं रही है, तो ऐसे में जो पेशेंट है उसकी मदद करने के लिए Lecithinum is a very good remedy, आपको ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। अब आ जाइए इसकी डोसेज के ऊपर। देखिए बहुत ज़रूरी सवाल है समझना कि डोसेज क्या होनी चाहिए। देखिए पोटेंसीज पे बात कर लें सबसे पहले। पोटेंसीज कौन कौन सी हैं? 3x में क्या आती है? टैबलेट। लिक्विड किसके आते हैं? 30, 200, 1 M, राइट। इसमें बहुत इजीली आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे इजी तरीका है यूज़ करने का एंड सेफ साइड अगर आप खुद इस्तेमाल करना चाहें बिना डॉक्टरी परामर्श के तो Lecithinum 3x आप इस्तेमाल करिए।
अब हम टॉपिक वाइज चलते हैं। अगर आपको मेंटल वीकनेस है उसमें आपको इस्तेमाल करना है, और ये जो मैंने आपको बताया कि आपको पेशेंट भूल जा रहा है, मेंटल एग्जॉस्शन हो जा रहा है, डिमेंशिया टाइप कंप्लेंट्स आ रही हैं, तो ऐसे में आपको विटामिन बी ट्वेल्व चेक कराना चाहिए। अगर कम है तो विटामिन बी ट्वेल्व के लिए फिजिशियन से कंसल्ट ले करके या तो दवाई शुरू करनी चाहिए कोई भी आपको, या फिर उसके संग में आपको डाइट इंप्रूव करनी चाहिए। उसके ऊपर भी एक वीडियो है, चाहे तो वो भी देख सकते हैं, है ना। तो इसके साथ अगर आप Lecithinum 3x ले रहे हैं तो कोई और दवा लेने की जरूरत नहीं है। विटामिन बी ट्वेल्व के सोर्सेज के हिसाब से सोर्सेज खाइए, नहीं पूरा हो पा रहा है डॉक्टर से सलाह लेकर गोली खाइए और संग में Lecithinum 3x खाइए, आपको मेंटल कंप्लेंट्स में इंप्रूवमेंट जरूर आएगा। कैसे लेनी है, आप मान कर चलें दो गोली दिन में तीन बार के हिसाब से बड़ों के लिए, बच्चों के लिए सिर्फ एक गोली दिन में तीन बार मोर देन सफिशिएंट है। अब आ जाइए दूसरी कंप्लेंट के ऊपर, डाइजेस्टिव कंप्लेंट्स। डाइजेस्टिव कंप्लेंट्स अगर आपको हो रही हैं, यानी माल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम हो रहा है, खाना पच नहीं रहा, खाना लग नहीं रहा, तो ऐसी कंडीशन में आप बाकी जो भी आपकी दवाइयाँ आप लेते हैं, चाहे लिवर की कोई दवा ले रहे हो, कोई डाइजेशन का सिरप ले रहे हो, है ना, या फिर आप अपनी डाइट पे फोकस कर रहे हो, तो आप उसके संग में Lecithinum 3x को इस्तेमाल करें और आप रेगुलरली कम से कम एक गोली दिन में तीन बार खाना खाने के आधे घंटे के बाद ज़रूर लीजिए और कम से कम 45 टू 60 डेज तक लीजिए। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप इसे रेगुलरली लेंगे आपको इंप्रूवमेंट ज़रूर दिखाई देगा, बशर्ते आप अपनी डाइट, अपने एक्सरसाइज, अपने रूटीन और साथ में अगर डाइजेस्टिव ट्रबल्स हैं तो कोई लिवर टॉनिक संग में ले रहे हैं तो रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे और अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अब अगर आपको ब्रेस्ट फीडिंग लाइक कंप्लेंट्स हैं जिसमें आपको गैलेक्टोगॉग की परेशानी हो रही है, यानी आपका मिल्क प्रोडक्शन कम है, आप बढ़ाना चाहते हैं, तो ऐसे में वो जो टाइम पीरियड है वो पेशेंट के लिए वो बड़ा कम होता है। तो मान के चलिए ऐसी कंडीशंस में जो आपकी फीमेल्स हैं उनको दो टैबलेट दिन में तीन बार के हिसाब से रेगुलरली कम से कम 45 टू 60 डेज तक लेना चाहिए। अपनी अच्छी प्रोटीन डाइट लेनी चाहिए, अच्छे हाई गुड कार्ब्स लेने चाहिए ताकि उनका मिल्क प्रोडक्शन अच्छा हो जाए। अब अगर आप जनरलाइज्ड वीकनेस के लिए या मेल या फीमेल सेक्सुअल कंप्लेंट्स के लिए Lecithinum 3x को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ज़रूरी है आप पहले एक डॉक्टर से सलाह ले लें, जो आपकी तकलीफ है उसकी जड़ तक जाएं, पता करें तकलीफ एक्चुअली है क्या, और डॉक्टर जो भी टेस्ट कराए उसके हिसाब से जो सही दवा सेलेक्ट हो उस दवा के संग में Lecithinum 3x को अपने आप बिना डॉक्टरी को डॉक्टरी परामर्श के डॉक्टर से सिर्फ कंसल्ट करके उन्हें बता के Lecithinum 3x इस्तेमाल करें और रेगुलरली दो गोली दिन में तीन बार के हिसाब से 45 से 60 दिन तक लगातार इस्तेमाल करें। ये गोली आपको सिर्फ मुंह में डाल के चूसनी है, पानी के संग नहीं लेनी है। अगर आप रेगुलरली लेते हैं आपको रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। I hope कि ये जो वीडियो थी ना, ये 2023 के हिसाब से थी, मॉडर्न तरीके से आपको बताया गया दवा कैसी है, कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और कैसे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। तो अगर आप बातों से संतुष्ट हैं ना, तो ये जो सब्सक्राइब का बटन है आपके लिए, अगर आप पहली बार यहाँ पर आए हैं, आप जब सब्सक्राइब करते हैं तो हमें मिलती है मोटिवेशन, आप जब शेयर करते हैं तो इससे हमें मिलता है फेम, जिससे कि और लोग हमसे जुड़ते हैं।
और ये जो नॉलेज हम आपके संग शेयर करते हैं उससे फ़ायदा उठाते हैं। तो रिक्वेस्ट है कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है ज़रूर सब्सक्राइब करें, लोगों तक शेयर करें ताकि हम इसी तरह आप तक सही इंफॉर्मेशन पहुंचा पाएँ। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू एंड जय हिंद।